दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको राजगीर की यात्रा के बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। आपको बता दें कि राजगीर में आपको काफ़ी सारे हिंदू धर्म के साथ ही बौद्ध धर्म के पूजनीय स्थल और शांति स्तूप देखने को मिलेंगे। यानी कि हम ऐसा कह सकते हैं कि राजगीर में बौद्ध धर्म को मानने वाले लोग भी काफ़ी संख्या में देखने को मिल जाएंगे। आज के इस वीडियो में हम आपको बिहार के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल राजगीर की यात्रा के बारे में बताने वाले हैं। लेकिन इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ें, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल Yatra Guru को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बने बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं ताकि हमारे चैनल की नई अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। दोस्तों, आपको बता दें कि राजगीर बिहार राज्य के नालंदा जिले में मौजूद एक बेहद ही प्रसिद्ध और आकर्षक पर्यटन स्थल है। राजगीर में हिंदू धर्म के साथ ही बौद्ध धर्म के पूजनीय स्थल भी मौजूद हैं। यदि आप भी राजगीर अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ घूमने के लिए जाना चाहते हैं तो यकीनन आपको यहाँ काफ़ी मज़ा आएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि राजगीर की यात्रा के लिए आपको रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड की काफ़ी अच्छी सुविधा देखने को मिल जाएगी। लेकिन यदि आप फ्लाइट के माध्यम से राजगीर की यात्रा करना चाहते हैं तो हम आपको बता दें कि राजगीर में आपको एयरपोर्ट की सुविधा देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन फिर भी यदि आप फ्लाइट के माध्यम से राजगीर की यात्रा करना चाहते हैं तो घबराइए मत, हम आपको बताते हैं कि आखिर कैसे आप फ्लाइट के माध्यम से राजगीर की यात्रा कर सकते हैं। फ्लाइट के माध्यम से राजगीर की यात्रा। दोस्तों, यदि आप फ्लाइट के माध्यम से राजगीर की यात्रा करना चाहते हैं तो हम आपको बता दें कि राजगीर का सबसे नज़दीकी एयरपोर्ट बिहार की राजधानी पटना में मौजूद जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट से राजगीर शहर की दूरी लगभग 100 किलोमीटर पड़ेगी। जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए आपको देश के बड़े एयरपोर्ट के साथ ही देश के काफ़ी सारे छोटे एयरपोर्ट से भी फ्लाइट की सुविधा देखने को मिल जाएगी। आप अपने शहर से जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए फ्लाइट पकड़कर आसानी से राजगीर की यात्रा कर सकते हैं। आपको बता दें कि एयरपोर्ट पर पहुंचने के बाद आप वहां से चाहे तो पटना से ट्रेन के माध्यम से भी राजगीर की यात्रा कर सकते हैं। इसके साथ ही आप प्राइवेट टैक्सी या फिर बस की सुविधा लेकर भी राजगीर की यात्रा कर सकते हैं। ट्रेन के माध्यम से राजगीर की यात्रा। दोस्तों, यदि आप ट्रेन के माध्यम से राजगीर की यात्रा करना चाहते हैं तो हम आपको बता दें कि राजगीर में आपको रेलवे स्टेशन की सुविधा देखने को मिलेगी। लेकिन राजगीर रेलवे स्टेशन के लिए आपको सिर्फ राजगीर के नज़दीकी रेलवे स्टेशन जैसे पटना, गया, बिहार, वाराणसी और नालंदा जैसे शहरों से ही डायरेक्ट ट्रेन की सुविधा देखने को मिलेगी। यदि आप बिहार की इन शहरों से अपने इस यात्रा को नहीं कर रहे हैं बल्कि आप किसी और शहर से इस यात्रा को करना चाहते हैं तो आप अपने शहर से गया या फिर पटना जंक्शन के लिए ट्रेन की सुविधा ले सकते हैं। गया और पटना से राजगीर की दूरी लगभग 60 से पंचानबे किलोमीटर पड़ेगी। आपको बता दें कि पटना और गया जंक्शन के लिए आपको देश के लगभग सभी रेलवे स्टेशन से ट्रेन की सुविधा देखने को मिल जाएगी।
गया या फिर पटना जंक्शन पहुंचने के बाद आप वहां से दूसरी ट्रेन पकड़कर भी राजगीर रेलवे स्टेशन पहुंच सकते हैं। इसके अलावा आप बस या फिर टैक्सी के माध्यम से भी आसानी से राजगीर की यात्रा कर सकते हैं। बस के माध्यम से राजगीर की यात्रा। दोस्तों, यदि आप बस के माध्यम से राजगीर की यात्रा करना चाहते हैं तो हम आपको बता दें कि यदि आप बिहार के आसपास के रहने वाले हैं, जैसे पटना, गया, छपरा, समस्तीपुर और भागलपुर, तो आपको इन शहरों से प्राइवेट और सरकारी बसों की अच्छी सुविधा देखने को मिल जाएगी, जिसके माध्यम से आप आसानी से राजगीर पहुंच सकते हैं। लेकिन यदि आप बिहार के इन शहरों के रहने वाले नहीं हैं, बल्कि आप किसी और शहर से राजगीर की यात्रा बस के माध्यम से करना चाहते हैं, तो आप अपने शहर से पटना या फिर गया के लिए बस पकड़ सकते हैं। पटना और गया शहर से राजगीर की दूरी लगभग 60 और पंचानवे किलोमीटर पड़ेगी। इसी के साथ आपको बता दें कि पटना और गया के लिए आपको देश के लगभग सभी शहरों से बस की सुविधा देखने को मिल जाएगी। पटना या फिर गया पहुंचने के बाद आप वहां से दूसरी बस पकड़कर राजगीर की यात्रा कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आज की हमारी यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई यात्रा की जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।